प्रेंड सिबिल अनिस्रा चैनल को लाग करत बटन दबा कर सब्सक्राइब करें साथ में नए वीडियो के उप्रेट पाने के लिए बेल आइकन दबाना नाव मुझे वीडियो को लाइक पॉमेंट और सेर जरूर कर जाएगे अगरे जैसा कि आज का मेरा टॉपिक है एस्टेक्चर में क्यों भकलिंग कमप्रेशिंग और शेरिंग हो जाता है यह बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है तो प्लीज एस्किप नहीं हो येगा और समझिए यह मेरा बीम है उपर वाला यह पार्ट मेरा बीम है और नीचे वा जाता है, compression हो जाता है, और यह क्यों share हो जाता है, तो सबसे पहले हम जानेंगे कि buckling होता है क्या, buckling क्या होता है, जब कोई load, high load लगता है critical level से, high हो जालता है, high yield stress हो जाता है concrete में, यह structure क्या होता है, fail हो जाता है, deformation से play लेता है, तो यह buckling band हो जाता है, compression में क्या होता है, कि एक ही जगह, एक ही जगह beam मतलब कि collection हो जाता है, compression हो जाता है, एक जगह guttry tap का fail हो जाता है, जैसे आप इस beam में देख रहे हैं, और मैं आपको full HD quality में ले जाके figure में दिखाऊंगा, compression फ्यर्वर में दोस्तों figure में देख रहे होगे, एक ही जगह guttry band दिया है, गोला-कलर का, share क्या होता है, तो कॉलम का जो, कॉलम जो रहता है, जब हाइल एल्ड इस्ट्रेश, उसके बाद earthquake और axial load के कारण यह earthquake भी होता है, जिसके कारण जब हुकम पाती है, तो जो कॉलम है न, crack होके, अलग-अलग मतलग कि विखर जाते हैं, अलग-अलग दिसा में हो जाते हैं, जैसे कि इस डियाग्राम में आप देख रहे हैं, इसका क्या-क्या region हो सकता है, फेल होने का, तो हम लिखते हैं, वाटीजे, region, region behind, end of, failure, structure, structure, पहला है buckling, buckling, पहला point लेते हैं, तीनी चीज़ के बारे में एक ही बार बता देते हैं, सबसे पहला region है, earth, quick, earth quick के वज़े से, फेल होता है, वो कंप जिसको बलते हैं, कंप के कारण, दूसरा region है, high, दूसरा region है, high, and, stress, stress, तीसरा region है, high, low, high, low, high, high, low, to cross section, to cross section, section, प्रेल, तीसरा region है, प्रेंट, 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 कॉलाप्स, साथा region है, पाच्वा, स्वारी, पाच्वारी जन है, seekers, compression, force, सथा region है, wind load, हवा के कारण आंधी तु फान, ठीक इसके ये 5-6 रिजन है जिसके वज़ा से हमारा कॉलम में बकलिंग आता है कमप्रेशन आता है और शेरिंग आता है यह आज का बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक था आपको हम डियाग्राम के माधियम से दिखाएंगे तो सीधा डियाग्राम में चलते हैं फ्रैंड इमेज में देख रहे हैं बकलिंग और कमप्रेशन शेरिंग के कारण किस टैप का अस्ट्रेक्चर से पले लेता है बकलिंग में देखिए बीच में बैंड हो रहा है हमारा structure और compression में गठरी बान रहा है बीच में structure फेल हो रहा है और sharing में दोनों plate अलग हो रहा है structure का तो friend इसी के साथ आज का topic समापत होता है अगर अच्छा लागा होता चैनल को subscribe कीजिए like कीजिए comment कीजिए जय हिंद्ज जय वोगाइब